बागपत की चप्रोली शेट के शबगा गाव में दूसरे समुदाय के एक यूवग द्वारा भाले बै डंडे से पीठ के साथ के बर्दे पर ग्रामेडों ने यग्ग का आयोजिन किया प्रशाद बेवित्रित किया इस आयोजिन में हिंदू संगठन की कारेकरता एवं सैक्र ग्रामेड हिस्सा लेते नजर आये थाना शेट के शबगा गाव में साथ जनवरी को दूसरे समुदाय के एक यूवग ने संजिव पत्र महन के प्लॉट पर बैटे लगब 12 फिट लंबे साप को लाटी वे भाले से पीट-पीट कर मार डाला इसके बाद आरूपी यूवग साप को भाले में लाटी पर लटका कर ले ज़ा रहा था तलवी किसी ने मोबायल में इसका वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वारेल किया आरूपी युवक ने साप के शोपो जमीन में दबा दिया पलिस में वारिल वीडियो के आधार पर युवक की पहचान कर साप को गड़े से निकाल कर वन विभाग को सूचना देगे पलिस ने वन रक्षक संचे कुमार की शिकायत पर शबगानिवासी स्वालीन के खलाफ वन ने जीव सनलक्षन अधिनियम 1972 के तहत मुकादमा पंचुकृत करते हुए साप का पोस्टमॉटम कराया जिसमें पशुटी के से डॉक्टर रोहिस सिंग ने पोस्टमॉटम रिपोर्ट में साप की रिर की हड़ी टूट ने, सर में चोटलंग ने, इंटरनल ब्लीडिंग, ब्रेंड ड्रैमेज होना बताया पोस्टमॉटम के बाद ग्रामेडों ने साप के शौक को अंतिम सिस्कार के लिए दिया ग्रामेड सतेन सरोहा राजजन सिंग्वे संजीव ने बताया शुक्रवार को सरोहा पट्टी शिव मंदिर में सर्थ की तेरामी पर विधी विधान अनुसार यगिकायुजन क्या गया जिसमें सैक्डों लोगों ने आहुती देकर आत्मा के शांति के लिए दो मिनिट मौन लखा साप के फोटो पर पुश्व अर्पित की दो और वे उन पर मुकदमा भी दर्ज हो चुका है नेले में वनिवी भाग के दुवारा और उसे जो नाग था उसका पोश्व मार्टम भी बड़ोत कारियले पर किया गा है और वहीं पर उसका उसकार किया गा था उसकी आत्मा की सांति के लिए गाउं में एक यज का आयोजन किया गा जिससे गाउं में सांति वनी रहे कोई आगे पर यह घटना ना हो इसलिए हम सबने मिलके यहां पर एक शांती अजिका आयोजन कियागा आज इससे आगे कोई ऐसी घटना ने घटे